नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका इतिहास की क्लास में। आज हम बी द्वितीय वर्ष के प्रथम प्रश्न पत्र की इकाई तीन की शुरुआत करने जा रहे हैं, जिसका पहला टॉपिक है मुगलों का साम्राज्य विस्तार या राज्य विस्तार, बाबर और हुमायूं। जिसके अंतर्गत आज हम जो है बाबर के बारे में पढ़ेंगे कि बाबर ने किस प्रकार भारत पर अधिकार किया और उसने कौन-कौन सी विजयें प्राप्त की, इसके बारे में हम महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त करेंगे। उससे पहले थोड़ा मुगल वंश के बारे में कि भारत में मुगल वंश का संस्थापक बाबर को माना जाता है। तो मुगल वंश का संस्थापक जो था वह बाबर था और इसका वास्तविक संस्थापक जो है, मुगल वंश का वास्तविक संस्थापक वास्तविक संस्थापक अकबर को माना जाता है, अकबर को माना जाता है। क्योंकि मुगल की, मुगल साम्राज्य की नींव या मुगल की नींव की स्थापना जो है, मुगल वंश की स्थापना बाबर द्वारा की गई जब उन्होंने भारत पर आक्रमण किया और 1526 ईस्वी में पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी को पराजित किया और दिल्ली सल्तनत पर अधिकार किया। तो इससे जो है भारत में मुगल साम्राज्य की नींव पड़ी। लेकिन इस मुगल साम्राज्य को वास्तविक स्वरूप प्रदान करने का श्रेय जो है वह अकबर को जाता है, क्योंकि अकबर ने अपनी नीतियों के द्वारा और अपनी कुशल प्रशासन कुशलता के द्वारा जो है बड़ा विशाल साम्राज्य स्थापित किया और काफ़ी कुछ प्रशासन में सुधार किया, जिसके कारण जो है वास्तविक संस्थापक अकबर को माना जाता है। <clears throat> मुगलों की मातृभाषा जो है वह चगताई तुर्की थी, इनकी मातृभाषा चगताई तुर्की थी और इनकी राजभाषा जो थी, मुगलों की राजभाषा राजभाषा वह फारसी थी, राजभाषा इनकी फारसी थी और इनकी राजधानी आगरा थी, जिसे अकबराबाद भी कहा जाता है, क्योंकि अकबर ने नाम बदल के अकबराबाद अकबराबाद रख दिया था। और इसके बाद अकबर ने फतेहपुर सीकरी नगर की स्थापना की, तो जो है राजधानी को आगरा से फतेहपुर सीकरी स्थानांतरण कर दिया। और उसके बाद जो है शाहजहानाबाद शाहजहां के शासनकाल के दौरान शाहजहानाबाद राजधानी, यानी इनकी तीन राजधानियां रही। आगरा प्रारंभिक राजधानी जिसे अकबराबाद भी कहा गया, और उसके बाद फतेहपुर सीकरी अकबर के द्वारा, और उसके बाद जो है शाहजहानाबाद अर्थात दिल्ली जो शाहजहां के शासनकाल के दौरान बनी। मुगल वंश की बात करें तो मुगल तुर्की जाति के चगताई वंश के थे, लेकिन भारत में उनको मुगल कहा गया। चगताई शाखा का नाम चंगेज खां के द्वितीय पुत्र के नाम पर पड़ा। और लेकिन मुगलों को क्योंकि बाबर का संबंध जो है तैमूर वंश से भी था, तैमूर जिन्होंने तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था नासिरुद्दीन महमूद के समय में, और दिल्ली सल्तनत पर अधिकार कर लिया था और यहाँ से काफ़ी लूट खसोट की थी, तो इनका संबंध तैमूर वंश से भी था। तो तैमूर वंश से जो है होने के कारण इनको अप, तैमूर या वंश पर इतना गर्व था, अपने आप पर इतना गर्व था तैमूर वंश का होने के लिए कारण, तो ये अपने आप को जो है खुद को तैमूरिया भी कहते थे। मुगल जो है अपने आप को तैमूरिया कहते थे। सोलहवीं सदी के यूरोपियों ने इस वंश के शासकों को मुगल शब्द का प्रयोग किया, यानी सोलहवीं शताब्दी के जो यूरोपीय थे उन्होंने इस वंश को मुगल शब्द का प्रयोग किया। मुगल साम्राज्य, मुगल साम्राज्य जो है एशिया के उन बड़े साम्राज्यों में से एक था जो सोलहवीं एवं सत्रहवीं शताब्दी में प्रसिद्ध थी। जो सोलहवीं और सत्रह सत्रहवीं शताब्दी में एशिया में जो बड़े साम्राज्य थे, विशाल साम्राज्य थे जो प्रसिद्ध थे, उनमें से एक था। वे साम्राज्य थे मिग जो चीन में स्थापित था, सफावी जो ईरान में, और ओटोमन जो तुर्की में। यानी तीन विशाल साम्राज्य जो एक चीन में है, मिस्र में और तुर्की में। इन विशाल साम्राज्यों में से एक जो भारत में साम्राज्य स्थापित हुआ था वह था मुगल साम्राज्य। इनमें मुगल शासकों में से कुछ शासकों की माताएं हिंदू थी। कई बार परीक्षा में प्रश्न भी, छोटे प्रश्न भी पूछे जाते हैं, कंपटीशन एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। तो वे कौन-कौन से मुगल शासक थे जिनकी माताएं हिंदू थी, तो उनका हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं कि कौन-कौन से ऐसे शासक थे जो थे तो मुगल, लेकिन उनकी, उनका हिंदू धर्म से भी संबंध था, यानी उनकी माताएं जो थी वह हिंदू थी। तो वह जो है कौन-कौन से थे, तो वह थे हिंदू माँ की संतान। हिंदू माँ की संतान कौन-कौन से शासक थे, तो इन शासकों में से ऐसे कई शासक थे जो हिंदू माँ की संतान थे, जैसे जहांगीर, जहांगीर, शाहजहां, जहांगीर, शाहजहां, जहांगीर की माता जोधाबाई के बारे में हमने काफ़ी पढ़ा भी है, सुना भी है, किताबों में लिखा गया है, इसके ऊपर फिल्में भी बनी है, जोधा अकबर की फिल्में भी बनी है। तो जो है जहांगीर की माता हिंदू थी और शाहजहां की माता भी हिंदू थी। इसी के साथ साथ बहादुर शाह प्रथम, बहादुर शाह प्रथम इनकी माता भी हिंदू थी। और बहादुर शाह प्रथम के साथ साथ अहमद शाह एवं बहादुर शाह द्वितीय, इसके साथ अहमद शाह, अहमद शाह और बहादुर शाह द्वितीय, शाह द्वितीय, ये वे मुगल सम्राट थे, वे मुगल शासक थे जिनकी माताएं हिंदू थी। सबसे अधिक शासन मुगल साम्राज्य में किसने किया या सबसे लंबे समय तक जो है किसने शासन किया, तो वो था अकबर। सबसे अधिक जो है, अधिक शासन जो है वह अकबर ने किया। सबसे अधिक शासन अकबर ने किया। और सबसे कम, सबसे कम शासन जो है वह, सबसे कम शासन जो है रफ़ी उद्दौला ने, उज्जात ने किया। रफ़ी उज्जात ने सबसे कम शासन किया। इसके साथ साथ आ, मुगल शासक जो बाबर से लेके औरंगजेब तक जो एक विशाल साम्राज्य के शासक रहे और उसके बाद औरंगजेब के बाद जो है साम्राज्य छिन्न भिन्न हो गया था उसके उत्तराधिकारियों के शासनकाल के दौरान। तो इनमें से जो मुख्य मुख्य शासक जिन्होंने शासन किया उनके बारे में हल्की सी जानकारी कि किस शासक ने कब तक शासन किया। तो सबसे पहले जो है बाबर, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, जहांगीर, शाहजहां, शाहजहां और औरंगजेब। औरंगजेब 1526 में बाबर भारत के या दिल्ली सल्तनत के प्रशासक के रूप में या शासक के रूप में, सम्राट के रूप में बनते हैं। तो 1526 से लेके 1530 तक, 1526 से 1530 ईस्वी तक जो है बाबर ने भारत पर शासन किया। और 1530 से 1556 तक, 1530 से 1556 ईस्वी तक जो है हुमायूं ने शासन किया। हालांकि जो है हुमायूं जो है 1540 और उसके 55 तक जो है 50 तक वो शासक नहीं थे, क्योंकि उसके बीच जो है शेरशाह सूरी ने जो है हुमायूं को पराजित करके भारत से भगा दिया था और साम्राज्य पर शेरशाह सूरी ने अधिकार कर लिया था। बाद में वापस हुमायूं लौट आते हैं और सम्राट बनते हैं, लेकिन कुछ समय बाद हुमायूं की मृत्यु पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में मृत्यु हो जाती है सीढ़ियों से गिरकर। तो उसके बाद पंद्रह सौ छप्पन पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में अकबर शासक बनते हैं और 1556 से लेके 1605 ईस्वी तक सबसे लंबा शासनकाल 1605 ईस्वी तक जो है अकबर अकबर का शासनकाल चलता है। अकबर के शासनकाल के बाद जहांगीर सम्राट बनते हैं और जहांगीर 1605 से लेके 1627 ईस्वी तक, जहांगीर जो है 1605 ईस्वी से 1627 ईस्वी तक जो है जहांगीर शासन करते हैं। और उसके बाद जहांगीर के बाद शाहजहां शाहजहां शासक बनते हैं जो 1627 से लेके सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी तक, 1627 ईस्वी से लेके सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी तक शासन करते हैं। और उसके बाद सोलह सौ अट्ठावन से लेके 1707 तक, सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी से लेके 1707 ईस्वी तक जो है औरंगजेब मुगल साम्राज्य के शासक बनते हैं। तो इस प्रकार ये थे। उसके बाद इनके उत्तराधिकारी बनते हैं जो सत्रह सौ सात से लेके अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक, बाद में जो है इनके उत्तराधिकारी जो है वो सत्रह सौ 1707 से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी जब प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम हुआ या क्रांति हुई, जिसे स्वतंत्रता संग्राम भी कहा जाता है, तो वहाँ तक इनके उत्तराधिकारियों ने शासन किया। और अंतिम जो है मुगल शासक जो था, अंतिम मुगल शासक वो बहादुर शाह द्वितीय जफर था। अंतिम बहादुर शाह द्वितीय, जिसे जफर भी कहा जाता है, बहादुर शाह द्वितीय जफर अंतिम मुगल शासक जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जिसे क्रांतिकारियों ने अपना सुल्तान घोषित कर दिया था, सुल्तान मान लिया था और क्रांतिकारियों ने दिल्ली पर अधिकार कर लिया था और इसे जो है बहादुर शाह द्वितीय जफर को सम्राट घोषित कर दिया। लेकिन बाद में जो है अंग्रेजों ने वापस दिल्ली पर अधिकार कर लिया और बहादुर शाह जफर को हुमायूं के मकबरे में गिरफ्तार कर लिया और इसे गिरफ्तार करके जो है रंगून भेज दिया गया, जहां बहादुर शाह जफर की मृत्यु हो गई। और इसके बारे में कोटेशन भी लिखा गया है, कहा गया है कि एकमात्र ऐसा अभागा सुल्तान था जिसे जो है अपने वतन की मिट्टी भी नसीब नहीं हुई। इसके बारे में ये कहा जाता है क्योंकि इसे जो है रंगून भेज दिया गया और वहीं पे ही इसकी मृत्यु हुई। तो एक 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 ऐसा अभागा सुल्तान जिसको अपने वतन की मिट्टी भी प्राप्त नहीं हुई, इसके बारे में कहा जाता है। अब बात आती है आ, बाबर की। तो बाबर के बारे में कि बाबर जो है इनका मूल नाम क्या था, इनका जन्म कब हुआ और इनके माता-पिता का नाम क्या था और इसके बाद जो है उसने किस प्रकार जो है भारत पर शासन किया, उसके बारे में विस्तार से जानकारी। बाबर जिन्होंने 1526 से लेके 1530 ईस्वी तक शासन किया, तो इनका मूल नाम जो है बाबर का, बाबर मूल नाम मूल नाम जहीरुद्दीन जहीरुद्दीन मोहम्मद जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था बाबर था। और इनका जन्म इनका जन्म जो है वह 14 फरवरी चौदह सौ तिरासी को चौदह सौ तिरासी ईस्वी को जो है मावरा उन नहर यानी कि ट्रांस ऑक्सियान के फरगना में हुआ था।
फरगना में इनका जन्म हुआ और इनके माता पिता जो है, माता का नाम कुतलुग निगार खानम था एवं पिता का नाम उमर शेख मिर्जा था। इसे कलंदर भी कहा गया, बाबर को कलंदर भी कहा जाता है। कलंदर की उपाधि दी गई क्योंकि यह जो है अत्यधिक मात्रा में धन वितरण करने के कारण, यानी जब इसे धन प्राप्त हुआ, इसने काफ़ी धन प्राप्त किया युद्धों से आक्रमण करके, तो जो है इसने काफ़ी मात्रा में धन का वितरण किया, तो इसे जो है कलंदर कहा गया। और बाद में जो है इसने बादशाह की उपाधि भी धारण की। जब यह सुल्तान बना फरगना का, तो उसके बाद जो है इसने आ, सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की थी, लेकिन काबुल में जो है उन्होंने फिर से बादशाह की उपाधि धारण की। जब सर्वप्रथम 1506 और 7 को काबुल में, फिर 1526 को इन्होंने भारत में बादशाह की उपाधि धारण की। बादशाह की उपाधि धारण करने से पूर्व बाबर की उपाधि मिर्जा की थी, यानी जब वह बादशाह की उपाधि धारण नहीं की थी तब जो है उसकी उपाधि क्या थी, मिर्जा उपाधि थी। वो मिर्जा लगाता था अपने नाम के आगे। और इसने जो है गाजी की भी उपाधि धारण की। जब गाजी की भी उपाधि धारण की, जब जो है खानवा का युद्ध हुआ, जो 1527 ईस्वी में खानवा का युद्ध, महत्वपूर्ण युद्ध, प्रसिद्ध युद्ध, जो राणा सांगा और बाबर के बीच में लड़ा गया, जिसमें बाबर विजयी रहा। तो इस खानवा के युद्ध में जो है इन्होंने उस युद्ध को धर्म की या जेहाद की, जेहाद युद्ध की संज्ञा दी। और उस युद्ध के जीत के बाद, खानवा की जीत के बाद जो है इसने गाजी की उपाधि धारण की। इसे आ, आ, कुछ और भी नाम दिए गए हैं बाबर को, जैसे उन्हें जो है जीवनी लेखकों का राजकुमार तथा आजीविका ढूंढने वाला सैनिक भी कहा गया है। यानी आजीविका ढूंढने वाला सैनिक, क्योंकि प्रारंभ में जो है जब बाबर फरगना का फरगना का शासक बना, लेकिन जब विद्रोहियों ने विद्रोह कर दिया जो और फरगना में विद्रोह दबाने के लिए वो गया, तो जो है उसके हाथ से फरगना निकल गया, उस पर कब्जा हो गया। लेकिन जब वो वापस समरकंद वापस लौटता है तो उससे पहले ही समरकंद पर भी उसका किसी अन्य का अधिकार हो जाता है। तो इस प्रकार फरगना और समरकंद दोनों ही इनके हाथ से निकल जाते हैं और बाबर जो है बिना राज्य का बादशाह रह जाता है। तो इस प्रकार इन्हें जो है एक आजीविका ढूंढने वाला सैनिक भी कहा जाता है। प्रारंभिक जीवन की बात करें बाबर के, तो इनका जन्म 14 फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी में फरगना में हुआ और इनका नाम जो है जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। पिता की मृत्यु होने पर 11 वर्ष 4 माह की छोटी आयु में वह फरगना की गद्दी पर बैठा, यानी शासक पहले फरगना का शासक बना और जब ये शासक बना था तो उस समय जो है इसकी उम्र जो है 11 वर्ष और चार माह, चार माह की उम्र, बड़ी छोटी सी आयु में ही यह फरगना का शासक बना। और फिर जो है समरकंद पर इन्होंने आक्रमण किया और समरकंद के शासक अहमद मिर्जा की मृत्यु होने पर चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में इनके बे, बेटों के बीच में जो शासक था मिर्जा अहमद, उनके जब मृत्यु हुई गई तेरह चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में, तो उनके बेटों के बीच में जो है गृह युद्ध आरंभ हो गया और समरकंद में अव्यवस्था फैल गई। उसी अव्यवस्था का लाभ से प्रोत्साहित होकर, उस अव्यवस्था का लाभ उठाकर बाबर ने चौदह सौ छियानवे ईस्वी में समरकंद जीतने का प्रथम बार प्रयास किया, लेकिन वह इस प्रयास से असफल रहे, प्रयास सफल नहीं हो पाया। फिर जो है चौदह सौ सत्तानवे ईस्वी में उन्होंने पुनः समरकंद पर आक्रमण किया और उसे जीतने का प्रयास किया और इस आक्रमण में वह जो है सफल हो गए। दूसरी बार उनको सफलता हासिल हुई, लेकिन किन सौ दिन बाद ही, यानी जब समरकंद जीता उसके सौ दिन बाद ही जो है फरगना में विद्रोह हो गया। और उस फरगना के विद्रोह को दबाने के लिए जब बाबर वहां से रवाना हुए फरगना की ओर, तब उसे फरगना पहुंचने से पहले ही यह मालूम हुआ कि जो है विद्रोहियों ने फरगना पर कब्जा कर लिया है। तो फिर जो है वह वापस समरकंद की ओर लौटते हैं, लेकिन समरकंद लौटने से पूर्व ही समरकंद पर जो है अली मिर्जा ने अधिकार कर लिया और अब जो है बाबर के पास कोई राज्य नहीं था, वह बिना राज्य का ही बादशाह रह गया और इधर उधर भटकता रहा, काफी समय तक इधर उधर भटकता रहा। फिर जो है पंद्रह सौ चार और पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में वह काबुल के शासक और बाबर के चाचा उलुग बेग मिर्जा की मृत्यु हो गई, वहां अव्यवस्था फैल गई। इसका लाभ उठाकर पंद्रह सौ चार ईस्वी में काबुल पर उसने अधिकार कर लिया। पहले तो वो इधर उधर भटकता रहा काफ़ी सालों तक, लेकिन बाद में जो है पंद्रह सौ चार ईस्वी में जब काबुल के शासक और बाबर का जो चाचा था उलुग बेग मिर्जा, उसकी मृत्यु हो गई, तो काबुल में अव्यवस्था फैल गई और उसी अव्यवस्था का लाभ उठाकर मौका देखकर जो है बाबर ने काबुल पर आक्रमण कर दिया और फिर जो है काबुल पर काबुल पर अधिकार कर लिया। पंद्रह सौ सात ईस्वी में उन्होंने मिर्जा की उपाधि त्याग दी और पादशाह यानी बादशाह की उपाधि धारण की। तो सर्वप्रथम उन्होंने काबुल में जो है बादशाह की उपाधि धारण की और यहीं पर जो है पंद्रह सौ आठ ईस्वी में उसकी पत्नी, जो तीसरी पत्नी थी माहिम माहिमा या सुल्तान माहिमा, सुल्ताना माहिमा नाम भी दिया गया है, उसके गर्भ से हुमायूं का जन्म हुआ। यानी हुमायूं का जन्म जो है काबुल के किले में हुआ था।
भारत पर आक्रमण, <clears throat> जब बाबर ने जब भारत पर आक्रमण किया तो भारत की राजनीतिक स्थिति अच्छी नहीं थी, क्योंकि बाबर जो है वह अपने आप को तैमूर और चंगेज खां का वंशज मानता था और क्योंकि तैमूर और चंगेज खां दोनों ने ही भारत पर अधिकार किया था, कब्जा किया था, तो जो है बाबर जो है वह अपना उत्तराधिकारी, भारत का उत्तराधिकारी अपने आप को मानता था और उसका ये मानना था कि भारत उसके पूर्वजों ने जीता था और इसलिए बाबर पर अधिकार उसका बनता है। तो जो है बाबर इसलिए भी लालायित था कि वह भारत पर अधिकार कर सके, अधिकार करे और वहाँ साम्राज्य स्थापित करे। और इसके साथ साथ कई अन्य कारण ऐसे भी थे जिसके कारण जो है बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए प्रोत्साहित किया या प्रोत्साहित होना पड़ा। इसके कई कारण बताए जाते हैं, विद्वानों ने, इतिहासकारों ने भिन्न भिन्न कारण बताए हैं। कुछ विद्वान मानते हैं कि बाबर अत्यधिक महत्वाकांक्षी था और उसने जब समरकंद, सीरिया, समरकंद, फरगना और काबुल आदि पर अधिकार कर लिया तो उसके बाद उसकी साम्राज्यवादी विस्तारवादी नीति जो है वो और अधिक प्रबल उठी और इसी साम्राज्यवादी नीति का अनुसरण करते हुए उन्होंने भारत पर आक्रमण किया। इसके साथ साथ कुछ इतिहासकार और विद्वान ये भी मानते हैं कि बाबर जो था उसे भारत पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित किया गया था, क्योंकि जब इब्राहिम लोदी दिल्ली सल, सुल, का सुल्तान बना तो उसका जो भाई था दौलत खां लोदी, वह उससे काफ़ी ईर्ष्या करता था। तो कहा जाता है कि दौलत खां लोदी ने जो है उसे निमंत्रण भेजा कि आप जो है भारत पर आक्रमण कीजिए और दिल्ली पर अधिकार कीजिए और इब्राहिम लोदी को हटाकर उसकी जगह उसके चाचा आलम शाह को जो है सुल्तान बना बना लीजिए। ये निमंत्रण भी मिला। इसके साथ साथ ये भी माना जाता है कि महाराणा सांगा जो मेवाड़ के शासक थे, उन्होंने भी बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए निमंत्रण भेजा था। अब हालांकि सांगा का यह विचार था कि जिस प्रकार पूर्व में बाहर से जितने भी आक्रमणकारी आए और यहाँ लूट खसोट की, धन संपदा को लूटा और फिर वापस चले गए, तो उसी प्रकार बाबर भी यहाँ आएगा और लूट खसोट करके वापस चला जाएगा। लेकिन जब बाबर ने यहाँ स्थायी रहवास का निवा मन बना लिया, विचार कर लिया, तब जो है राणा सांगा और बाबर के बीच में ठन गई और दोनों के बीच में युद्ध अनिवार्य हो गया और उसके बाद जो है खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में होता है। तो इस प्रकार भारत में तत्कालीन राजनीतिक व्यवस्था अव्यवस्था फैली हुई थी, अनेक छोटे बड़े राज्यों में विभक्त था। दक्षिण में विजयनगर, बहमनी, जो बहमनी जो है पांच राज्यों में विभक्त हो चुका था छोटे छोटे राज्यों में, और ये छोटे छोटे राज्य आपस में लड़ते रहते थे। इसी प्रकार उत्तर भारत में भी इब्राहिम लोदी था जो उसके साथ साथ उससे ईर्ष्या करने वाले कई लोग थे और उससे जलते थे, जिसे अपदस्थ करना चाहते थे, इब्राहिम लोदी को हटाना चाहते थे। तो ऐसी परिस्थितियों में जब बा, बाबर ने भारत पर आक्रमण किया तो जो है उसके लिए ये परिस्थितियां बड़ी सहायक सिद्ध हुई और उसने जो है भारत पर अधिकार कर लिया। इसके साथ जब दौलत खान ने अपने पुत्र दिलावर खां को के नेतृत्व में एक मंडल भेजा, प्रतिनिधि मंडल भेजा बाबर के पास और युद्ध करने का निमंत्रण भेज दिया, आमंत्रण किया और यह कहा कि इब्राहिम लोदी को हटाकर शाह आलम खां को जो है शासक बना दें, तब जो है बाबर ने भारत पर आक्रमण किया। बाबर ने जो प्रथम महत्वपूर्ण विजय, जो पानीपत की प्रथम महत्वपूर्ण विजय थी, जिससे जो है दिल्ली सल्तनत में परिवर्तन आया, लोदी वंश खत्म हुआ और लोदी वंश की जगह जो है मुगल वंश की स्थापना हुई। तो उससे पूर्व जो है बाबर ने चार भारत अभियान किए। वो चार भारत अभियान कौन कौन से थे? तो चार भारत अभियान जो है इससे पूर्व बाबर ने किए वह थे। सबसे पहले उन्होंने 1519 ईस्वी में बाजौर एवं भेरा पर 1500 प्रथम आक्रमण जो है उनका था 1519 ईस्वी में बाजौर एवं भेरा, बाजौर एवं भेरा पर आक्रमण किया। और बाजौर और भेरा को जो है भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता था। और इस युद्ध की सबसे विशेष बात यह है, महत्वपूर्ण बात यह है कि सर्वप्रथम बाबर ने बारूद और तोपखानों का प्रयोग इस भेरा युद्ध में किया था। सबसे पहले सर्वप्रथम सर्वप्रथम बाबर ने सर्वप्रथम बाबर ने जो है यहाँ बारूद और तोपखाने का प्रयोग किया। तोपखाने का प्रयोग सर्वप्रथम 1519 में बाजौर एवं भेरा के युद्ध में, यानी भेरा के युद्ध में किया गया। और इसके बाद उन्होंने जब पंद्रह सितंबर 1519 में पेशावर पर दूसरा आक्रमण जो है सितंबर 1519 में पेशावर पर आक्रमण किया, दूसरा आक्रमण बाबर का। और उसके बाद जो है उन्होंने तीसरा आक्रमण जो है 1520 ईस्वी में सियालकोट पर किया। 1520 ईस्वी में सियालकोट।
सियालकोट पर आक्रमण किया। और उसके बाद जो है बाबर ने चौथा आक्रमण जो है 1524 ईस्वी में लाहौर एवं दीपालपुर जीता। 1524 ईस्वी में लाहौर व दीपालपुर दीपालपुर जीता। इस प्रकार पांचवा और महत्वपूर्ण जो आक्रमण हुआ वह था पानीपत का। सबसे महत्वपूर्ण पानीपत से पूर्व चार आक्रमण किए इन्होंने। 1519 ईस्वी में बाजौर एवं भैरव पर पहला आक्रमण हुआ बाबर का। उसके बाद सितंबर 1519 में पेशावर पर हुआ और इसके बाद 1520 ईस्वी में सियालकोट जीता और उसके बाद 1524 ईस्वी में लाहौर एवं दीपालपुर जीता और उसके बाद जो है पानीपत का प्रथम युद्ध, जो इतिहास में काफ़ी महत्वपूर्ण है, जो इतिहास में इसका विशेष महत्व है, विशेष महत्व माना जाता है, तो पानीपत का प्रथम युद्ध, इससे संबंधित प्रश्न भी कई बार पूछे जाते हैं। पानीपत का प्रथम युद्ध, बाबर और इब्राहिम लोधी, इसमें जो है युद्धकर्ता कौन थे? युद्धकर्ता थे बाबर एवं इब्राहिम लोदी। बाबर एवं इब्राहिम लोदी। यह पानीपत का युद्ध जो है वह 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को हुआ। 21 अप्रैल 1526 ईस्वी में लड़ा गया यह युद्ध। इसमें जो है विशेष बात यह है कि इस युद्ध में बाबर ने सर्वप्रथम तुलुगमा पद्धति तथा उस्मानी पद्धति यानी रूमी विधि का जो प्रयोग इस युद्ध में किया। सबसे पहले तुलुगमा पद्धति या तुलुगमा विधि विधि व उस्मानी, जिसे रूमी कहा जाता है, विधि विधि का प्रयोग सर्वप्रथम जो है पानीपत के युद्ध में बाबर ने किया। तुलुगमा पद्धति क्या थी कि तुलुगमा पद्धति जो है यह बाबर ने उज्बेकों से सीखी थी और इसमें जो है सेना के दाएं और बाएं भाग में एक रिजर्व सेना रखी जाती थी। और जब युद्ध प्रारंभ होता था, क्योंकि युद्ध आमने सामने सेनाओं द्वारा होता था, तो इस तुलुगमा पद्धति में क्या होता था कि इसमें एक सेना के किनारों पर, दाएं और बाएं दोनों किनारों पर जो है एक रिजर्व सेना रखी जाती थी जो खड़ी रहती थी। और जब युद्ध प्रारंभ होता था तो जब आमने सामने सेनाएं युद्ध करती थी तो ये से दोनों सेनाएं, किनारों पर खड़ी सेनाएं, जो रिजर्व सेना खड़ी रहती थी, ये चक्कर लगाकर पीछे जाकर दुश्मन पर आक्रमण करती थी, जिससे जो है शत्रु की शक्ति टूट जाती थी, भगदड़ मच जाती थी और शत्रु को पराजय के देखनी पड़ती थी, हार का सामना देखना पड़ता था। तो इसी विधि में, इस विधि में जो है, इस विधि का प्रयोग सर्वप्रथम जो है बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में किया। उस्मानी या रूमी विधि क्या थी? तो इसमें जो है तो यह एक तोप सजाने की विधि थी जिसका सर्वप्रथम प्रयोग उस्मानियों ने 1514 ईस्वी में ईरान के विरुद्ध चाल्दीरान के युद्ध में किया था। भारत में इस पद्धति को लाने वाला बाबर था, यानी जो रूमी विधि थी या जो उस्मानी विधि थी उसका सर्वप्रथम प्रयोग जो है 1514 ईस्वी में ईरान ने चाल्दीरान के युद्ध में किया था और भारत में इस पद्धति को लाने वाला बाबर था। बाबर के अनुसार जब ये युद्ध हुआ तो बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा या जो है तुजुक बाबरी जिसे कहा जाता है उसमें लिखा है कि उस समय जो है उसके पास मात्र बारह हजार सैनिक थे, जबकि इब्राहिम लोदी की सेना में एक लाख सैनिक थे एवं एक हजार हाथियों की हाथी थे। इब्राहिम के पास तोहफों या बंदूकों का अभाव था। यानी बाबर की जो जब युद्ध हुआ जिसमें जो है सेनाओं का आकलन करें तो बाबर कहता है कि मेरे पास सिर्फ बारह हजार सैनिक थे, जबकि इब्राहिम लोदी के पास एक लाख सैनिक थे और एक हजार जो है उसके पास हाथी थे। और इस युद्ध में बाबर विजयी रहा और इब्राहिम लोदी जो है युद्ध के दौरान युद्ध करते हुए मारा गया। तो दिल्ली सल्तनत के इतिहास में प्रथम सुल्तान जो युद्ध करते हुए या रणभूमि में वीरगति को प्राप्त हुआ वह इब्राहिम लोदी था। यानी इब्राहिम लोदी एकमात्र लोदी एकमात्र सुल्तान सुल्तान जो युद्ध भूमि में भूमि में लड़ते हुए मारा गया, मारा गया। जो इब्राहिम लोदी दिल्ली सल्तनत का एकमात्र वह सुल्तान था जो युद्ध भूमि में युद्ध करते हुए मारा गया। तो इस युद्ध में बाबर विजयी हुए और विजय के बाद जो है इसके विजय के कई कारण बताए जाते हैं। इसमें विशेष रूप से जो है डॉक्टर आशीर्वाद आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव के अनुसार इसमें जो है सफलता का प्रमुख कारण उसका तोपखाना था, यानी बाबर जो है इस युद्ध में विजयी रहा तो इसकी सफलता का कारण जो है उसका तोपखाना था। उसके बाद जब पानीपत पर विजय हासिल कर ली और दिल्ली सल्तनत पर अधिकार कर लिया, तब बाबर और हुमायूं सॉरी बाबर और राणा सांगा के बीच में ठनी, क्योंकि राणा सांगा कहा जाता है कि राणा सांगा ने ही बाबर को निमंत्रण भेजा था युद्ध इब्राहिम लोदी पर आक्रमण करने के लिए। लेकिन सांगा का यह विचार था कि जिस प्रकार पहले आए और गए उसी प्रकार ये भी चला जाएगा, लेकिन जब उसने स्थायी रूप से रहने का मन बना लिया तब जो है बाबर का जो है साम्राज्य विस्तार की नीति को देखकर महाराणा सांगा को लगा कि उसकी साम्राज्य विस्तारवादी या उसका दिल्ली पर अधिकार करने का सपना सपना ही रह जाएगा। तो इस वजह से जो है उसने आपस में दोनों में ठनी और फिर जो है इन दोनों के बीच में खानवा का युद्ध होता है, बाबर और खानवा का युद्ध। खानवा का युद्ध बाबर और, और राणा सांगा, राणा सांगा जिसे संग्राम सिंह भी कहा जाता है, संग्राम सिंह, संग्राम सिंह उदय सिंह के पिता, और इसके साथ साथ मीराबाई का नाम हमने सुना ही है, मीराबाई के जो है ससुर। तो राणा सांगा और बाबर के बीच में खानवा का युद्ध होता है। यह युद्ध 16 मार्च 1527 को होता है। 16 मार्च 1527 ईस्वी में खानवा का युद्ध होता है। इस युद्ध की भी विशेषता है, कुछ विशेष है इसमें। विशेष यह है कि युद्ध को बाबर ने जेहाद यानी कि धर्म युद्ध की संज्ञा दी। कि किस युद्ध को बाबर ने धर्म युद्ध की संज्ञा दी, तो खानवा के युद्ध को जो है जेहाद यानी धर्म युद्ध, धर्म युद्ध की संज्ञा दी। खानवा वर्तमान वर्तमान जो है, वर्तमान में भरतपुर का एक गांव है जो आगरा से सैंतीस मील दूर है। खानवा युद्ध से पूर्व राणा सांगा ने रणथंभौर एवं खंडार दुर्ग जीत लिया था और इसके बाद बयाना पर चढ़ाई कर वहां के गवर्नर ख्वाजा मेहंदी को हरा दिया और बयाना दुर्ग को आधार बनाकर राणा सांगा ने उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ना प्रारंभ किया तथा बसावर में अपना शिविर स्थापित किया। अब दोनों में टकराव निश्चित हो गया। तो जो है बसावर में अपना शिविर स्थापित करने के बाद जो है राणा सांगा ने के साथ कई शक्तिशाली सरदार आ मिले, उनके साथ हो लिए और यहाँ पर जो है इनके साथ में जो शक्तिशाली सरदार थे जिनमें से रायसेन का सिलहदी, हसन खां मेवाती, इब्राहिम लोदी का भाई महमूद लोदी भी सम्मिलित था। राणा सांगा ने खानवा युद्ध से पूर्व पाती लेखन, पाती लेखन जो राजपूतों की प्राचीन परंपरा थी, पूर्व परंपरा थी, उन्हें पुनर्जीवित किया। अर्थात उन्होंने जो राजपूत रियासत थी, जितने भी सरदार थे उनको पत्र लिखा और इस विदेशियों को भगाने के लिए एक होने का संदेश भेजा कि आप जो है आइए और हमारे साथ मिलिए और हमारे साथ जो है मिलकर हम इन विदेशियों को भारत भूमि से बाहर भगाने का प्रयास करें या भग, बाहर भगाएं। तो इसलिए उसने जो है राणा सांगा ने पाती लेखन परंपरा को पुनर्जीवित किया और सभी सरदारों को जो है चिट्ठी लिखी, पत्र लिखा और युद्ध में शामिल होने का निमंत्रण दिया। इसी समय काबुल के ज्योतिषी मोहम्मद शरीफ ने यह भविष्यवाणी की थी कि इस युद्ध में बाबर पराजित होगा। जब यह भविष्यवाणी सुनी तो जो है सैनिकों का जो उत्साह था, जो पानीपत के प्रथम युद्ध में विजय के दौरान जो उत्साहित हुए थे सैनिक, तो उनका सारा उत्साह जो है वह जाता रहा। सैनिकों ने युद्ध करने से मना कर दिया। जब बाबर ने देखा कि सैनिक हतोत्साहित हो रहे हैं और अपने आप को कमजोर समझ रहे हैं, क्योंकि सांगा के पास एक विशाल सेना थी, सामने विशाल सेना खड़ी देखकर बाबर के सैनिकों के पसीने छूट गए और उन्होंने युद्ध करने से इनकार कर दिया। तब बाबर ने बहुत ही एक चतुर खिलाड़ी की भांति एक खेल खेला और उसने जो है अपने जो शराब के जितने भी पात्र थे, स्वर्ण पात्र थे, उन सबको तुड़वा दिया और शराब न पीने की शपथ ली। और इसके साथ साथ उन्होंने जो है सैनिकों को एक बहुत ही उत्साहवर्धक भाषण तैयार करके भाषण सुनाया, उन सैनिकों को संबोधित किया और उन सैनिकों को संबोधित करते हुए कहा कि यह एक धर्म युद्ध है, जिहाद है। अगर इस युद्ध में जो है हम मर भी जाते हैं तो हमें जन्नत नसीब होगी, और अगर विजय प्राप्त होती है तो भारत पर जो है हम शासन करेंगे, पूरे भारत पर राज करेंगे। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि युद्ध के बाद जो भी सैनिक वापस काबुल जाना चाहे तो उसे वापस काबुल जाने की अनुमति दी जाएगी। और इसके साथ साथ जो सैनिकों से जो कर लिया जाता है, सीमा शुल्क लिया जाता है, वह शुल्क भी नहीं लिया जाएगा। तो इस प्रकार बाबर ने जो है बड़ी कूटनीतिपूर्ण जो है सेना को फिर से जो है तैयार किया युद्ध के लिए, और उन्होंने जो है कुरान की शपथ दिलवाई, प्रत्येक सैनिक से कुरान की शपथ दिलवाई। और सैनिकों ने बड़े ही उत्साह से, क्योंकि बाबर के ओजस्वी भाषण सुनकर सैनिकों में एक नए उत्साह का संचार हो गया, वह पूरी तरह से जोश में आ गए और उन्होंने कुरान को साक्षी मानकर कुरान की शपथ खाई कि हम जो है अपने मरते दम तक जो है युद्ध लड़ेंगे। और इस प्रकार जो है बाबर ने जो सेना का मनोबल गिर रहा था उसे पुनः पुनर्जीवित किया और युद्ध प्रारंभ हुआ। युद्ध में जो है बाबर ने वही पद्धति अपनाई और जैसे ही क्योंकि राजपूत जो है अपनी प्राचीन परंपरागत युद्ध शैली से ही वाकिफ थे और इसके साथ साथ राजपूत किसी एक राजा के नियंत्रण में नहीं थे, क्योंकि भिन्न भिन्न जागीरदारों के भिन्न भिन्न रियासतों के सैनिक वहाँ मौजूद थे और अपने अपने जागीरदार के अंडर में युद्ध लड़ रहे थे, तो उनमें एक अनुशासन की कमी थी, अनुशासन उन सेना में अनुशासन नहीं था। और इसके साथ साथ जब युद्ध प्रारंभ हुआ तो प्रारंभ में जो है राजपूतों ने काफी उत्साह से युद्ध किया, लेकिन धीरे धीरे इनका उत्साह कम पड़ने लगा। उनकी बाबर की तोपची और उनके धनुर्धार घुड़सवार धनुर्धारियों और जो है तोहफों के गोलों के सामने राजपूत सेना टिक नहीं पाई। और इसी दौरान जो है महाराणा सांगा को एक तीर लगता है और महाराणा सांगा घायल हो जाते हैं। जब महाराणा सांगा घायल हो गई तो जो है उसके महाराणा सांगा का मुकुट जो है झाला अज्जा ने धारण कर लिया और महाराणा सांगा को युद्ध क्षेत्र से जो है बाहर सुरक्षित ले जाया गया। जब सेना में यह बात फैली कि महाराणा सांगा घायल हो गए और युद्ध क्षेत्र से चले गए हैं, तो सेना का मनोबल पूरी तरह से टूट गया और सेना में भगदड़ मच गई। और इस तरह से जो है इस युद्ध में अभी बाबर विजयी हुए और इस युद्ध के विजय के बाद जो है बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की। प्रश्न बनता है कि किस युद्ध में बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी? तो खानवा के युद्ध में बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की। इसके साथ साथ ये भी होता है कि जिहाद किस युद्ध में कहा गया, तो जो है जिहाद जो है खानवा के युद्ध में कहा गया, घोषणा की गई और इस प्रकार राजपूत संघ पराजित हुआ। पानीपत के प्रथम युद्ध से भी खानवा का युद्ध महत्वपूर्ण था, क्योंकि पानीपत का जो युद्ध हुआ वो अफगान एक मात्र शक्ति, नाम मात्र की दिल्ली सल्तनत की शक्ति, उसके साथ युद्ध हुआ था और उसमें वो पराजित हुआ था। जबकि खानवा का युद्ध था ये पूरे राजपूत संघों का संघ था, पूरे राजपूत संघों की पराजय थी और इससे जो है राजपूत संघ की पराजय हुई। और खानवा के पश्चात बाबर ने जो है बिब्बन को पराजित किया और उसने मेवात की दोनों राजधानियां अलवर और तिजारा को मुगल साम्राज्य में विलय कर लिया, मुगल साम्राज्य में शामिल कर लिया। इसके बाद खानवा के बाद चंदेरी का युद्ध, चंदेरी का युद्ध जो 28 जनवरी 1528 को लड़ा गया। चंदेरी का युद्ध, चंदेरी का युद्ध जो है 28 जनवरी 1528 को, 1528 ईस्वी को लड़ा गया, बाबर वर्सेस एवं मेदिनी राय, मेदिनी राय के बीच में लड़ा गया। और इस युद्ध में भी बाबर ने जब युद्ध लड़ा गया, चंदेरी का युद्ध 28 जनवरी 1528 ईस्वी में, तो इस युद्ध में भी विशेष ये एक बात है कि इस युद्ध में शेरशाह सूरी, जिसने द्वितीय अफगान साम्राज्य की स्थापना की हुमायूं को पराजित करके, तो शेरशाह सूरी जो है इस युद्ध में यानी चंदेरी के युद्ध में शेरशाह सूरी जो है वह चंदेरी के युद्ध में जो है बाबर के साथ मिलकर मेदिनी राय के विरुद्ध लड़ा था। जब बाबर ने खानवा जीत लिया उसके बाद जो है बाबर ने मेदिनी राय जो उस समय खानवा के युद्ध में भी थे, तो उनसे जो है ये कहा कि आप जो है जो चंदेरी का किला है वो मुझे दे दीजिए और उसके बदले में मैं आपको जो है शमशाबाद का किला दे देता हूँ। लेकिन मेदिनी राय ने यह प्रस्ताव अस्वीकार कर दिया, जिससे जो है इन दोनों के बीच में युद्ध हुआ। बाबर ने चंदेरी के युद्ध में भी जिहाद, जिहाद की संज्ञा दी और इस युद्ध में जो है मेदिनी राय पराजित हुआ और वीर गति को प्राप्त हुआ।
राजपूत स्त्रियों ने जौहर कर लिया। बहुत बड़ी संख्या में राजपूतों युद्ध में मारे गए और स्त्रियों ने जौहर किया और विजय प्रतीक के रूप में जो है राजपूतों के सिरों का एक स्तंभ निर्मित किया। बाबर ने जो है एक स्तंभ निर्मित किया। उसके बाद घाघरा का युद्ध, चंदेरी के बाद घाघरा का युद्ध। घाघरा का युद्ध जो है यह 5 मई पंद्रह सौ उनतीस को लड़ा गया। 5 मई पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी को लड़ा गया और इसमें जो है बाबर एवं अफगान, जो अफगान थे जिन्होंने एक संघ बना लिया था, उन उनके बीच में ये युद्ध हुआ। इसमें विशेष ये है कि मध्ययुगीन इतिहास का यह पहला युद्ध था जो जल एवं थल पर लड़ा गया। यानी जो घाघरा का युद्ध था यह मध्ययुगीन इतिहास का पहला युद्ध था जो जल एवं थल दोनों पर लड़ा गया। इससे पूर्व जितने भी युद्ध हुए वो केवल स्थल पर हुए, यानी जमीन पर हुए, जबकि घाघरा का युद्ध जो है इसमें विशेष बात यह है कि यह मध्ययुगीन इतिहास का पहला युद्ध था जो जल और थल दोनों जगह पे लड़ा गया। <clears throat> क्योंकि मुगलों ने अफगानों से सत्ता छीनी थी, क्योंकि इब्राहिम लोदी को पराजित करके दिल्ली पर अधिकार कर लिया था, तो सत्ता अफगानों से छीनी थी, इसलिए मुगलों के प्रति उनका विरोध करना स्वाभाविक था। शेरशाह सूरी, नुसरत शाह जो बंगाल का शासक था, एवं महमूद लोदी ने बाबर के विरुद्ध एक संघ का गठन, गठन किया, एक संघ बनाया और संघ का निर्माण किया। और इस समय अफगानों का नेता सुल्तान सिकंदर लोदी का पुत्र, दूसरा पुत्र जो था महमूद लोदी, वह था। अफगानों ने उसे अपना सुल्तान स्वीकार कर लिया, जिसे जो है राणा सांगा ने भी दिल्ली का सुल्तान स्वीकार कर लिया था। दोनों सेनाओं के बीच में युद्ध हुआ, लेकिन अफगान पराजित हुए। हालांकि पराजय अफगानों की हुई, लेकिन बाबर जो है अफगान इस अफगानों की समस्या का पूरी तरह से समाधान, निराकरण या स्थायी हल नहीं कर सका और उसने जो अफगानों से समझौता कर लिया और बिहार के अनेक क्षेत्रों को अफगान सरदारों के हाथों में ही रहने दिया, उनसे छीना नहीं। और इस प्रकार एक विदेशी आक्रमणकारी जो भारत आते हैं और भारत पर स्थायी रूप से अधिकार कर लेते हैं और यहीं पर ही आ, एक बाद में लंबी चौड़ी परंपरा वंश स्थापित होता है, जिसे मुगल साम्राज्य कहा गया, तो उसे स्थापित करते हैं। और इस प्रकार जो है एक साम्राज्य की स्थापना बाबर द्वारा की जाती है, जो मुगल कहा गया। और फिर जो है अंतिम पंद्रह सौ छब्बीस सॉरी छब्बीस दिसंबर पंद्रह सौ तीस ईस्वी में।
26 दिसंबर 1530 ईस्वी में जो है बाबर की मृत्यु हो जाती है। बाबर की मृत्यु के कई कारण विद्वानों ने बताए हैं और इसका एक जो है कारण गुलबदन बेगम जो बाबर की पुत्री थी और हिंदाल की सगी बहन थी और हुमायूं की सौतेली बहन थी, जिन्होंने हुमायूं नामा लिखा अकबर के शासनकाल के दौरान, जिन्होंने हुमायूं नामा लिखा, तो वह बाबर की मृत्यु का स्पष्ट वर्णन करती है। वह पूर्व में यह बताती है कि एक घटना का उल्लेख करती है कि जब संभल की जागीर हुमायूं को दी गई और उसे वहाँ का जागीरदार बनाने के लिए संभल भेजा गया, तो जो है हुमायूं उस समय काफ़ी बीमार हो गए और उस उसे वेदों चिकित्सकों को, वेदों को दिखाया गया, लेकिन उसकी बीमारी ठीक होने का नाम नहीं ले रही थी और इस कारण जो है उसकी बीमारी बढ़ रही थी। और जब बाबर ने उसकी बीमारी का कारण जानना जानना चाहा तो जो है लेकिन कुछ समझ में नहीं आया, चिकित्सकों को कोई समझ नहीं आ रहा था कि आखिर बाबर इस हुमायूं को ऐसी कौन सी बीमारी है जिसका इलाज नहीं हो पा रहा है। तो जो है उन्होंने जो एक फ़कीर थे मीर अब्दुल बक्का जिनका नाम था, उन्होंने बाबर को कहा कि जो हुमायूं को सबसे प्रिय चीज़ है उसका अगर त्याग किया जाए तो हुमायूं ठीक हो सकते हैं, स्वस्थ हो सकते हैं। ऐसा कहा जाता है कि तब जो है बाबर ने हुमायूं के चारों ओर चक्कर लगाए और ईश्वर से, अल्लाह से प्रार्थना की कि आप जो है हुमायूं के बदले, क्योंकि स्वयं को जो है हुमायूं का सबसे प्रिय मानते थे, तो उन्होंने इस अल्लाह से ये प्रार्थना की कि आप जो है हुमायूं की जान के बदले, उनके प्राण के बदले मेरे प्राण ले लें। तो कहा जाता है कि उसके बाद जो है हुमायूं स्वस्थ होने लग गया और बाबर जो है बीमार पड़ने लग गया और इसी बीमारी के चलते फिर जो है 1530, 26 दिसंबर 1530 ईस्वी को बाबर की मृत्यु हो गई। लेकिन ये घटना कुछ इतिहासकार कल्पना मानते हैं, कपोल कल्पित मानते हैं। और इसके साथ साथ गुलबदन बेगम आगे और लिखती है कि बाबर की मृत्यु का कारण जो है इब्राहिम लोदी की माँ, जिन्होंने बाबर को जहर दिया और उसी जहर से जो है बाबर की मृत्यु हो गई। तो कारण कुछ भी रहा हो, लेकिन 26 दिसंबर 1530 ईस्वी को बाबर की मृत्यु हो जाती है और उसे सबसे पहले जो है आगरा के आराम बाग में दफनाया जाता है। लेकिन काबू काबुल जो है वो बाबर को बहुत प्रिय था और उसके बारे में कहा भी करता था, अपनी आत्मकथा में भी कहा था कि काबुल जो है एक मनुष्य के लिए रहने की सबसे अच्छी जगह है, उसकी आबो हवा सबसे अच्छी है, शुद्ध है। तो जो है काबुल, इसके बाद पहले जहाँ उसे आगरा में दफनाया गया आरामबाग में, उसके बाद शेर शाह के शासनकाल के दौरान उसकी पत्नी ने जो है, पत्नी जो मुबारक बीबी यूसुफ जई थी, उसने उसकी अस्थियों को निकालकर वापस जो है काबुल में दफना दिया गया और वहाँ पे उसका मकबरा बनाया गया। तो इस प्रकार बाबर की मृत्यु हो जाती है।
बाबर ने आत्मकथा लिखी जिसका नाम तुजुक बाबरी कहा जाता है और उसकी, उसका दूसरा नाम बाबरनामा भी कहा जाता है, जो मूल रूप से तुर्की भाषा में थी। और बाबर पहला वो मुगल बादशाह था जिसने अपनी आत्मकथा लिखी थी, यानी पहला वो मुगल बादशाह जिसने अपनी आत्मकथा लिखी। उसके बाद आत्मकथा बाबरनामा का फारसी में अनुवाद हुआ और उस अनुवाद में जो है सबसे पहले जो है अब्दुल रहीम खान खाना, जो बैराम खां का पुत्र था और अकबर का दरबारी कवि था, तो जो है रहीम खान खाना ने जो है 1590 ईस्वी में अकबर के शासनकाल के दौरान इसका फारसी में अनुवाद किया। और उसके बाद जो है अबू तालिब तुर्की ने जो है तुर्बती ने शाहजहाँ के समय में इसका अनुवाद किया और अंग्रेजी में इसका जो है एस्टिने सुसना बेबरीज ने 1909 ईस्वी में इस बाबरनामा का अंग्रेजी में प्रसिद्ध अनुवाद किया और जिसे मेमोयर्स ऑफ बाबर नाम, बाबर नाम से जाना जाता है। तो इस प्रकार ये थे बाबर, जिनकी विजय और उनके बारे में, हुमायूं के बारे में पढ़ेंगे अगली क्लास में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।